नमस्कार, आप देख रहे हैं India News, मैं हूं आपके साथ सोनाली तोमर। भगवा या लाल रंग, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के बाद अब विधान परिषद के लिए सियासी घमासान जारी है। विधान परिषद की 36 सीटों में से 27 सीटों पर वोटिंग हो रही है। भाजपा के सात प्रत्याशी निर्विरोध चुन लिए गए हैं। एमएलसी के चुनाव के लिए हो रहे मतदान में भाजपा और सपा पूरे दमखम के साथ दो दो हाथ कर रहे हैं और चुनाव के नतीजे 12 अप्रैल को आएंगे। विधानसभा में बहुमत हासिल करने के बाद बीजेपी की नजर अब विधान परिषद में प्रचंड बहुमत के साथ अपना दबदबा बनाते पर है। बीजेपी का लक्ष्य एमएलसी चुनाव में बम्पर जीत हासिल कर विधान परिषद में भी पूर्ण बहुमत प्राप्त करना है। तो वहीं विधानसभा चुनाव में जोरदार तरीके से लड़ने वाली सपा विधान परिषद की सीटों को बचाए रखने की तैयारी में है। बीजेपी को निम्न सदन में पूर्ण बहुमत हासिल है, लेकिन उच्च सदन में अभी तक पूर्ण बहुमत हासिल नहीं कर सकी है। लिहाजा योगी का मिशन पूर्ण बहुमत पर होगा। साथ ही अखिलेश की प्रतिष्ठा दांव पर है। मतदान केंद्र पर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। साथ ही साथ मतदान केंद्रों पर वीडियोग्राफी भी कराई जा रही है। सुरक्षा के मद्देनजर स्थानीय पुलिस, पीएसी और पैरामिलिट्री फोर्स भी जवानों की तैनात की गई है। तो अब आपको बता दें कि 27 सीटों के लिए वोट डाले जा रहे हैं। अब भगवा या लाल रंग एक, अब आपको बता दें कि एमएलसी चुनाव में कौन करता है वोटिंग, आपको ग्राफिक्स के माध्यम से बता रहे हैं, जहां सांसद, विधायक और ग्राम प्रधान। आपको बता दें कि नगर निगम और नगर पालिका, नगर पंचायत के सदस्य होते हैं। साथ ही ये भी बता दें आपको कि जिस तरीके से अब एमएलसी चुनाव हो रहे हैं, अब काफी ज्यादा तेज होते हुए नजर आ रही है ये कवायद। कैंट बोर्ड, जिला पंचायत सदस्य और क्षेत्र पंचायत सदस्य, यानी कि इस एमएलसी चुनाव में कौन वोटिंग करता है ये आपको बता रहे हैं ग्राफिक्स के माध्यम से। वहीं अब आपको ये भी बता दें कि विधान परिषद में मौजूदा स्थिति क्या है। विधान परिषद की कुल 100 सीटें हैं। साथ ही आपको ये भी बता देते हैं कि आ, विधान परिषद में मौजूदा स्थिति जो है, भाजपा के 35 एमएलसी, अपना दल एसके एस एक एमएलसी है, तो 35 जो है वो भाजपा की सीट है। साथ ही निषाद पार्टी का एक एमएलसी भी है। तो ग्राफिक्स के माध्यम से आप तक पहुंचा रहे हैं इस खबर को। आपको बता दें कि विधान परिषद में मौजूदा जो स्थिति है, सपा के पास 17 एमएलसी है। साथ ही ये भी आपको बता दें कि अब जो है एमएलसी के चुनाव में विधान परिषद में जो मौजूदा स्थिति है, बसपा के पास 4 एमएलसी है।
तो आपको बता दें कि कांग्रेस के पास एक एमएलसी है। तो विधान परिषद में मौजूदा स्थिति के बारे में आप तक पहुंचा रहे हैं, ग्राफिक्स के माध्यम से आपको बता रहे हैं, जहां जो शिक्षक दल के दो एमएलसी है। साथ ही आपको यह भी बता दें कि अब जो घमासान है तेजी से चलता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही आपको बता दें कि निर्दलीय विधान परिषद के एक सदस्य है, ग्राफिक्स के माध्यम से आप तक पहुंचा रहे हैं। आपको बता दें कि विधान परिषद में मौजूदा जो स्थिति है, निर्दलीय विधान परिषद के एक सदस्य है। साथ ही साथ खाली विधान परिषद की जो सीट है वो सैंतीस है। तो आपको ग्राफिक्स के माध्यम से तक पहुंचा रहे हैं इस खबर को। बता दें कि खाली विधान परिषद की जो सीट है वो सैंतीस है। विधान परिषद के सौ सदस्यों में से अड़तीस विधायक चुनते हैं। तो विधायक परिषद को कैसे और कौन चुनता है वो भी आपको ग्राफिक्स के माध्यम से बता रहे हैं। आपको बता दें कि जिला पंचायत सदस्य और क्षेत्र पंचायत के सदस्य इसको चुनते हैं। साथ ही नगर निगम, नगर पालिका के सदस्य भी इसको चुनते हैं। तो आपको एक बार फिर से बता देते हैं कि एमएलसी चुनाव में कौन वोटिंग करता है, इसके बारे में भी आपको जानकारी दे देते हैं कि सांसद, विधायक और ग्राम प्रधान इसकी वोटिंग करते हैं। साथ ही साथ ये भी बता दें कि नगर निगम और नगर पालिका, नगर पंचायत के सदस्य भी इसमें वोटिंग करते हैं। साथ ही जो एमएलसी चुनाव है अब टकराव का होना देखने को मिल रहा है। कैंट बोर्ड, जिला पंचायत सदस्य और क्षेत्र पंचायत सदस्य, ये लोग वोटिंग करते हैं एमएलसी चुनाव को चुनने के लिए। तो आपको बता दें कि कैंट बोर्ड भी इस दौरान चुनते हैं। वहीं विधान परिषद की अगर बात की जाए, विधान परिषद में मौजूदा जो स्थिति है वो आपको बता दें कुल जो सीटें हैं वो सौ है। विधान परिषद की कुल सीटें सौ बताई जा रही है। साथ ही ये भी बता दें कि भाजपा के पैंतीस एमएलसी, अपना दल एसके के एक एमएलसी है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि विधान परिषद में जो मौजूदा मौजूदा स्थिति के हालात देखने को मिल रहे हैं वो है निषाद पार्टी का एक एमएलसी है। तो ग्राफिक्स के माध्यम से आप तक पहुंचा रहे हैं। आपको बता दें कि अब जो मौजूदा स्थिति है वो है सपा के पास जो एमएलसी है वो सत्रह है। साथ ही साथ आपको बता दें कि इस दौरान अब कांटे की टक्कर देखने को मिल रही है भगवा और लाल रंग का। विधान परिषद में मौजूदा स्थिति के बारे में ग्राफिक्स के माध्यम से बता रहे हैं, जहां बसपा के पास चार एमएलसी है। जी हां, चार एमएलसी बसपा के पास है, तो वहीं कांग्रेस के पास एक एमएलसी है। तो ग्राफिक्स के माध्यम से आप तक आपको इस खबर को समझा रहे हैं कि आखिर विधान परिषद में मौजूदा स्थिति क्या है वो भी आप तक पहुंचा रहे हैं।